हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा चार हिंदी की Worksheet 25 हल करेंगे। उपविषय पढ़क्कू की सूझ। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्रश्न एक, शब्दों को उनके सही अर्थ के साथ मिलान कीजिए। तो बच्चों, यहाँ एक तरफ शब्द और दूसरी तरफ अर्थ दिए गए हैं। हमें शब्द को उसके सही अर्थ से मिलाना है। पहला पढ़क्कू, पढ़क्कू का मिलान करेंगे ख से, ज़्यादा पढ़ने वाला। दूसरा मंतिक, मंतिक का मिलान करेंगे क, तर्कशास्त्र से। तीसरा तनिक, तनिक का मिलान करेंगे घ, जरासा से। चौथा धरता, धरता का मिलान करेंगे ग, पकड़ता से। पांचवा गढ़ना, गढ़ना का मिलान करेंगे बनाना, मन से बनाना से। छठा ढब, ढब का मिलान करेंगे ड़, ढंग तरीका से। सातवां पागुर, पागुर का मिलान करेंगे छ, जुगाली से। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, कविता पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला, पढ़क्कू कैसे थे और क्या पढ़ते थे? तो इसका उत्तर लिखेंगे, पढ़क्कू बहुत तेज थे और तर्कशास्त्र पढ़ते थे। दूसरा, पढ़क्कू क्या बातें नहीं समझ पाया? तो इसका उत्तर लिखेंगे, पढ़क्कू समझ नहीं पाया कि बैल कोल्हू में बिना चलाए कैसे घूमता है। तीसरा, एक दिन उसने मालिक से क्या पूछा? तो इसका उत्तर लिखेंगे, उसने मालिक से पूछा कि आप कैसे पता लगा लेते हो कि आपका बैल खड़ा है या चल रहा है। चौथा, मालिक कैसे समझ लेता है कि बैल काम कर रहा है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, मालिक बैल के गले में बंधी घंटी से समझ जाता था कि बैल काम कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पांचवा, पढ़क्कू ने मालिक का उत्तर सुनकर क्या कहा? तो इसका उत्तर लिखेंगे, पढ़क्कू ने मालिक से कहा कि तुम बेवकूफ़ ही रहोगे, अगर किसी दिन बैल खड़े खड़े ही गर्दन हिलाते रहे तो तुम्हें एक बूंद तेल भी नहीं मिलेगा। प्रश्न तीन, नीचे लिखे शब्दों के पीछे शास्त्र शब्द लगाकर नया शब्द बनाइए। तो बच्चों, यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, हमें उन शब्दों के पीछे शास्त्र शब्द लगाकर नया शब्द बनाना है। पहला आपके लिए किया गया है, तर्क जमा शास्त्र बनाया है तर्क शास्त्र। दूसरा लिखेंगे समाज जमा शास्त्र बराबर समाज शास्त्र। तीसरा अर्थ जमा शास्त्र बनेगा अर्थशास्त्र। चौथा राजनीति जमा शास्त्र तो बनेगा राजनीति शास्त्र। पांचवा चिकित्सा जमा शास्त्र तो बनेगा चिकित्सा शास्त्र।
छठा, पाक जमा शास्त्र बनेगा पाक शास्त्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न चार, ड, ढ, ड़, ढ वाले दो दो शब्द लिखिए। ड वाले शब्द लिखेंगे डमरू, डगर। ढ वाले शब्द लिखेंगे ढक्कन, ढाल। ड़ वाले शब्द लिखेंगे घड़ा, खड़ा। ढ वाले शब्द लिखेंगे पढ़ना, चढ़ना।
तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel Knowledge Kingdom. Thank you.